नमस्कार दुस्तों मेह अतुल और ये है बोट वाच मेट्रिक्स जो हाली में लोंच हुई है Amazon पे और आपको मिलती है 3999 में बात करेंगे इसके में स्पिक्स की तो इसमें है 1.65 इंच का AMOLED डिस्प्ले मतलब जो डिस्प्ले है काफी शांदार होने वाला है ब्राइटनेस भी काफी अच्छी होने वाली है इसमें है ओलेजोन मोड का ओप्शन तो आप किसी भी क्लोगस्टेल को चूज़ करके उससे AUD पे सेड़ कर सकते हो हमेशा के लिए क्लोगस्टेल आपकी वाच में रहेगी इसके अलावा इसमें है कस्टम रन प्लान आप अपने BMI के हिसाब से रन प्लान को क्रेट कर सकते हो इसमें हार्ट रेट और SPO2, सिलेंटरी और वाटर रिंकिंग रिमाइंडर, वेलनेस क्रू, फिटनेस बडिस, क्लाउड एन कस्टम बेट्स वाच पेसे से आप अपने हिसाब से कोई भी वाल पेपर सेड़ कर सकते हो, कोल, टेक्स्ट और सोशल मिडिया, नोटिविक्शन है, 3 ATM, डस्ट, स्वेट और स्प्लैस रेसिस्टन्ट है, मतलबा पानी में 30 मिटर तक 30 मिनट के लिए यूज़ कर सकते हो, दोस्तो हम करने वाले है इसका कौन-कौन से चीज़े मिलती है, दोस्तो ये है वो चीज़े जो आपको मिलती है बोक्स के अंदर, ये है यूज़र मैनुवल, वरान्टी इंफर्मेशन कार्ड, इसमें जो नंबर दिया गया है, उस नंबर पे आपको कॉल करके, अपने प्रुनट की जो वरान्टी है, उस आपकी वाच में कोई भी प्रोब्लम आती है, तो इसके अलवा ये है प्रोड़क का लिफलेट, इसमें अलग-अलग प्रोड़क के बारे में दिया गया है, इन्फर्मेशन और ये है बोड हेड का स्टिकर, और ये है मेगनेटिक चार्जर, बात करते हैं चार्जिंग की, तो इस वाच को फुल चार्ज करने के लिए लगेंगे, आपको दो घंटे, इसमें है 260 MHz की बैटरी, और आपको मिलेगा 7 दिन का बैटरी बैकप, अगर आप ओटो हार्ट रेट और AOD यूज़ करते हो, तो आपको 2 या 3 दिन का बैटरी बैकप मिल सकता है, और आप करना है, उसके बाद ये आपको इसे यूज़ करना है, ये स्विच ओप है, तो स्विच ओन करने के लिए आपको लोंग प्रेस करना है, इस बढ़न पे, और इसके बाद जो वाच होगी, स्विच ओन हो जाएगी, बात करते हैं इसके फिजिकल और की, तो जो के से ये मिटा लिए पहले नीचे में अलाइन करना है फिर उपर की pin को खिशना है और फिर उपर में अलाइन करना है और ये इंसट हो चुकी है इस तरीके से और आपको यहाँ पर मिलेंगे दो सैंसर्स SPO2 और हाड रेट प्लास्टिक लगा हुआ है जिसे आपको निकालना है उसकरने से पहले और यहाँ पे दो strap holder दिये है red color के है जो काफी अच्छे लगते दिखने में तो इसके build quality और look काफी शांदार है design काफी शांदार है दिखने में और roll काफी अच्छी ए watch है अब हम करेंगे इसकी pairing phone के साथ दोस्तो इस watch को अपने phone से pair करने के लिए आपको अपने phone में play store से board crest इस app को download करना है फिर आपको इसे open करना है next कीजिए next ok कीजिए split app कीजिए allow कीजिए done कीजिए skip कीजिए आपको अपना number यहाँ पे enter करना है or tick करना है submit करना है एक OTP आएगा उस OTP को आपको enter करना है फिर वापस submit करना है फिर आपको sign up करना है तो आप किसी भी email ID से sign up कर सकते हो या Facebook से या फिर Google से तो मैं करूंगा Google से आपका Google account आपको select करना है आपको अपना name change करना हो तो आप name change कर सकते हो या आपके आप अपनी photo upload कर सकते हो submit करना है male female choose करना है आपका यह तो birth optional है लेकिन आप कर सकते हो add जिसके बाद height add करनी है weight आपको add करना है आपका submit किजिए next आप यह कौन सी watch है matrix इस पे tap किजिए Bluetooth आपके phone में on होना चीए अगर Bluetooth on नहीं है तो आप यहां से on कर सकते हो मेरे phone में पहले से on है फिर आपको यहाँ पे शो करेगा matrix इस पे tap किजिए अब यह successful हो चुका है next किजिए daily steps आप कितने चलना चाते हो goal set किजिए, done किजिए और आपकी watch successfully pair हो चुकी है आपको refresh करना हो तो आप swipe down करके refresh कर सकते हो सबसे फिल हम करेंगे इसके settings को change तो आपको सबसे last वाले tap में जाना है settings में सबसे पहला है profile इस पे आपको tap करना है आप यहां से अपनी height और weight change कर सकते हो time to time अगर आपको change करना हुआ तो इसके बाद है matrix features तो इसमें पहला option है watch faces का आपको tap करना इस पे आप यहां से watch face को change कर सकते हो 60 plus cloud watch face आपको मिल जाएंगे और आपको जिस किसी को download करना है उस पे आपको tap करना है और करना है apply तो हमने जो watch face select किया था वो अब apply हो चुका है आप यहां पे देख सकते हो अगर आपको अपनी खुद की कोई photo set करनी होई तो आप वो भी कर सकते हो आपको background पे tap करना है आपको photo पे tap करना है और आपको जो wallpaper set करना है उसे आप यहां से open करिए मानलो आपको यह वाला करना है तो आप इस पे tap किजिए style 2 black में style 3 yellow में style 4 green style 5 यह है शायद black या grey तो आप इस तरीक से अलग-अलग color में show कर सकते हो और आपको time कहां पे show करना है top में, bottom में left में या right में तो मैं करूँगा left में और मैं करूँगा फिर apply तो हमने जो custom wallpaper set किया था अब यहाँ पे apply हो चुका है आप इस तरीके से अपने कोई भी wall paper कोई भी photo set कर सकते हो अपनी watch के watch face पे फिर आगे है camera control तो अगर आप इस पे tap करोगे तो आपकी watch में camera shutter open हो जाएगा आपको इस पे tap करना है और photo capture हो जाएगी आपके phone में इसके अलावा आप अगर watch को shake भी करोगे तो भी आप photo को capture कर सकते हो इस तरीके से तो आप tap करके या shake करके photo को capture कर सकते हो फिर आगे है silenry reminder इसका मतलब क्या होता है अगर मानलो आप एक घंटे के लिए बिना कोई activity के ऐसे बेठे हुए हो तो आपको reminder आता है कि आपको अब चलना चाहिए उठना चाहिए activity करने चाहिए तो आपको इसे own करना है हर कितने मिनट के बाद यह reminder आना चाहिए आप यहापे time interval set कर सकते हो मैंने किया है 120 मिनट मतलब हर 2 घंटे के लिए मुझे reminder आएगा और आप यहाँ से start time end time चूज़ कर सकते हो कौनसे डाम से लेकर कौनसे डाम के बीच में यह reminder आना चाहिए फिर आपको save करना है आगे alarms को option तो आप एक साथ यहाँ पे 5 alarms को add कर सकते हो आपको plus के sun भी डाप करना है आप alarm को name भी दे सकते हो जैसे मानलों मुझे meeting के लिए करना है alarm तो meeting या कोई भी meal या lunch या dinner इसके बाद आपको time पे tap करना है time आपको choose करना है am pm चूज़ करना है okay किजिए और आपको day select करना है तो कौनसे दिन के लिए आपको चाहिए तो सभी day selected है लेकिन अगर आपको add करोगे आपके watch में show करेंगे और आप watch से भी on up कर सकते हो जब भी alarm का time आएगा आपकी watch vibrate होगी और आपको alarm show करेगा फिर आगे add ring quarter reminder तो अगर आप पानी पिने का reminder set करना चाहते हो तो आपको इससे own करना है हर कितने मिनट के बाद reminder आना चाहिए आपको करना है save फिर आगे है female wellness tracker तो अगर आप एक female हो तो आपको इस option को own करना है यहां से आपको आपका जो period date था last time वो कौन से तारिक को था ok किजिए और इसके लब आप अपना period length cycle length, period reminder कितने दिन पहले आपको चाहिए और reminder time कितने बजे का चाहिए आप यहां पे set कर सकते हो और आपको save करना है तो जब भी आपका main control cycle आने वाला होगा उसके दो दिन पहले आपको advance में reminder मिल जाएगा तो आपको इसे ok करना है save करके फिर आगे है notification का option इस पे आपको tap करना है पहला है call notification अगर आपको call देखने हुए अपनी watch में तो आपको इसे on करना है allow किजिए permissions को allow करना पड़ेगा तब जाके आप calls को देख सकते हो अपनी watch में फिर आपको इसे on करना है allow किजिए board crash app को on करना है back आईए SMS के लिए भी on किजिए app के लिए भी on किजिए और आपको कौन से आपके notification चाहिए आपको उन apps को on करना है whatsapp, instagram, gmail यहाँ पे 4 apps है इससे ज़्यादा apps आपको देखने नहीं मिलेंगे और आपको फिर करना है save ok किजिए दोस्तो अब देखते अगर आपको वे फिक call आता है तो किस तरह के से show करेगा आपकी watch पे तो आप देख सकते हो display ओन ज़्यादा है watch वापरेट कर रही है contact का नाम या number show करेगा और अगर आपको अपनी watch से mute करना हुआ तो आप mute कर सकते हो बटन पे प्रेस किजिए और call यहाँ से mute होगा phone से mute होगा हाला कि अगर आपको call को cut करना हुआ तो आपको tap करना यहाँ पे आप इस तरह के से call को cut कर सकते हो दोस्तों अब देखते अगर आपको कई भी SMS आता है तो कि इस तरह के से show करेगा आपकी watch पे तो इस तरह के से आपको SMS में शो करेगा अच्छी बात है कि डिस्प्ले इसका ओन हो जाता है वो अबरेट करती है वाच और अगर मान लो आपने इसे देखना मिस कर दिया तो आपको डिलीट कर सकते हो इसके लावा आप ऐसे स्वाइप करोगे यहाँ से भी आप उसे डिलीट कर सकते हो अगर आपको सभी को डिलीट करना हुआ एक साथ तो नीचे आपको मिलेगा क्लियर ओल का ओप्शन जैसे आप जाओगे नीचे आप यहाँ पे देख सकते हो यह है क्लियर और होता है, आप message पढ़ सकते हो dismiss करने के लिए आपके जी dismiss हो जाएगा और swipe up केजे, यहां से read कर सकते हो आप एक साथ यहाँ पे 15 notification को read कर सकते हो तो अच्छे बात है, कई साली watch में 5 या 6 या 7 होते हैं लेकिन आप एक साथ यहाँ पे 15 message को या 15 सब्सक्राइब नोटिपिशन को रिड़ कर सकते हो एक साथ लेकिन यहाँ पर हिंदी फॉंट और इमोजी सपोर्ट नहीं करते हैं यह चीज आपको याद रखनी है आगे है ओटो एचार ट्राकर तो आप हाटरेट को ओटो पे सेड़ कर सकते हो आपको इस पर टाप करना है य फिर आगे है find my watch को option अगर आप इस पर टाप करोगे आपके watch का display ओन हो जाएगा और watch वाइबरेट करना चालो हो जाएगी आप देख सकते हो वाइबरेट हो रही है और display ओन हो चुका है तो इससे कहते है find my watch फिर आगे है google fit तो आप इस app को google fit से integrate कर सकते हो sync कर सकते हो जो भ हो चुका है फिर जैसे आप back आओगे तो आगे है settings का option इसमें पहला है my goals तो आप अपने जो goals है यहाँ से change कर सकते हो एक दिन में आपको कितने step चलने है एक दिन में आपको कितने sleep लेनी है आप यहाँ से set कर सकते हो और आपको करना है फिर SEO फिर आगे watch settings इसमें पहला option है wake gesture अगर आपको इसे use करना है तो इसका मतलब होता है जब भी आप अपनी watch को उपर उठाओगे display उसका own हो जाता है उसे कहते है wake gesture distance unit आपको kilometer ही रखना है time format आप 12 hour या 24 hour में set कर सकते हो आपको 12 hour करना हो तो 12 hour okay किजिए और D&D आप use कर सकते हो आपको इसे own करना है तो on किजि तो जब भी आप D&D का use करोगे तो आपकी watch में कोई भी notification और कोई भी reminder नहीं आएगा फिर आगे है disconnect watch अगर आपको अपनी watch को phone के साथ unfair करना हुआ तो आप unfair कर सकते हो यहां से फिर इसके बारात आगे है help and feedback का option इसमें आप feedback को send कर सकते हो या फिर अगर आपको contact करना हुआ email के जड़ी है तो आप यहां से contact कर सकते हो email दिया गया है यहां पर दोस्तों यह था settings के बारे में अब हम बात करते है homepage की तो आप देखोगे यहां पर तीन tab आपको देखने भी लेंगे activity, home और modes बात करते है home की तो यहां पर आपको आज के steps, kilo calorie, distance शो करता है जैसे आप इस अगर आपको कल के steps देखने हुए तो आपको यहां पर date पर change करना है, date को change करके आप जो particular day का steps है, kilo calorie है, distance है और यहां पर देख सकते हो graph के साथ कितने बज़े आप नहीं किया था, कितने steps आपने cover किये थे और इसके लावा आप अगर इस button पर tap करोगे, यह है history का button तो इस प आपने cover किया था, इसके लावा आप इस data को share भी कर सकते हो यहां से, इसके लावा अगर आपको किसी particular date पे jump करके उस date का record check करना हुआ, तो आपको इस calendar के button पे tap करना है, और आप किसी भी date पे jump करके उस date का record है, वो check कर सकते हो, same यहां पे आप देख सकते हो heart rate में, तो आपक इतने बज़े measure किया था, graph wise show करता है, इसके लावा आप day को change करके भी, कल का या फिर परसो का या फिर जो दिन का आप select करोगे, उस दिन का आप यहां पे record check कर सकते हो, और यहां पे history पे tap करके, आप particular day का जो record है, check कर सकते हो, यह है day wise, week wise, और month wise, इसके लावा आप किसी भी data जिसमें आपको show करेगा, आप कितने घंटे के लिए सोए थे, hour और minute में, और नीचे आपको graph दिखने मिलेगा, कितने बज़े आप उठे show करता है, जो dark color है, वो deep slip के लिए है, और जो light color है, वो light slip के लिए है, तो आप यहां पे देख सकते हो, light slip, deep slip कैसी थी, कैसे pattern में थी कितने घंटे के लिए sleep थी, कितने घंटे के लिए light slip थी, और कितने घंटे आप जागे थे, सोने के दोरान, यहां पे show होता है, और यह है, आज का आप जो day है, उसे change कर सकते हो, कल का परसो का, इसके लावा आप यहां पे history पे tap करके, day wise, week wise, month wise, अपना जो sleep data है, वो check कर सकत हो, और सभी vitals को अगर check करना हो, तो vitals पे tap कीजे, और आपको यहां पर one by one सभी vitals मिल जाएंगे, steps, heart rate, sleep और SP2 यहां पे show करता है, दोस्तों फिर जैसे आप home page पे आते हो, तो आपको नीचे मिलता है option, wellness, crew का, अब इसका मतलब क्या होता है, आप अपने friends या family member को, इसमें add कर सकते हो, आपको plus के sign पे tap करना है, contact को select करना है, और send करना है, उन contact को invitation जाएगा, और जब वो join करेंगे, तब यहां पे वो show करेंगे, लेकिन उनके पास भी bone crest आप का होना जरूरी है, और फिर आप एक दुसरे के साथ अपने जो vital से share कर सकते हो, उनके vital मतलब SP2, heart rate, distance, steps वो आप देख सकते हो, और आपके vital वो दुसरे जो friends है, या family member वो देख सकते हैं, जो भी आप इसमें add करोगे, इसके लाव आप family doctor को भी यहाँ पे add कर सकते हो, ताकि आपके जो vital से उन्हें वो check कर सके, और फिर इसके नीचे show होता है, recent activity का page, मतलब आपने recently कौन से activity की थी अगर आप इसमें tap करोगे, तो आप detail में check कर सकते हो, कि आपने कितने time के लिए ये activity की थी, कब की थी, कितने बज़े की थी, distance कितना cover किया था, heart rate कितना था, average heart rate, minimum maximum कितना heart rate था, steps आप कितने चले थे, kilo calorie कितनी burn हुई थी, pace कितना था, pace का मतलब बताए कि 1 km कवर करने के लि और नीचे होता है heart rate zones, तो आपके heart rate कितने percent कौन से level पे थे, fat burn था, warm up था, cardio था, threshold था, इस तरह किसे आप check कर सकते हो, और यहाँ पे होता है, हर एक minute में आपके steps कैसे थे, कैसे change हुए है, आप देख सकते हो, और यह है हर minute का heart rate, तो मतलब हर minute में आपके heart rate कैसे change हुए है, आप देख सकते हो, minimum कितना था, maximum कितना था, यहाँ पे show करता है, और आप इस data को share भी कर सकते हो, इस तरह किसे photo share हो जाएगी, आपके किसी भी contact को, उसी तरह किसे अगर आप activity पे tap करोगे, तो आपने जो भी activity की थी, यहाँ पे show करता है, आपको view history पे tap करना है, और आप जो BMI के हिसाब से, आप custom running plan बना सकते हो, तो आपको start करना है, आपको proceed करना है, आपका goal क्या है, weight lose करना है, lean होना है, इस तरह किसे आप कर सकते हो, अगर lean के लिए तो lean कीजिए, next कीजिए, आप एक हपते में कितने दिन run करने वाले हो, तो मैं मानूंगा 3-4 दिन, आप एक हप आप से no, और फिर करना है build up plan, इसके बाद यहाँ पे आपको मिलेंगे अलग-अलग plan, एक वीक, दो वीक, तीन वीक, चार वीक के अलग-अलग plan, तो मानलो मुझे करना है दो वीक का plan, तो मैं इस पर टाप करूंगा, और फिर आप देखोगे view, full schedule, तो इसमें होता है week 1 का जो planning होता है वो और week 2 का, तो week 1 में आपको 6 activity करनी है, 13 km आपको distance cover करना है, अगर आप इस पर टाप करोगे तो आप जान सकते detail में, day 1 में आपको कितना km और कौन सी activity करनी है, और फिर आप यहाँ से subscribe कर सकते हो, और okay करिए, कल से जो plan होगा आपके लिए start होगा, और आप उस उसाब से running कर सकते हो, जैसा आपके plan में दिया गया है, दोस्तो फिर पहला जो page होता है, वो होता है, वाइडल्स के लिए जो हम देख चुके है, फिर होता है, buddies का option, आप अपने friends को add कर सकते हो, जो भी friends, board crest app करते हैं, उन्हें आप add कर सकते हो, उनके साथ compete कर सकते हो, कि उन और यह है badges के लिए, जब भी आप कोई भी goal achieve करोगे, तो आपको badge दिये जाएंगे, और badge होते हैं, अलग-अलग इस तरह के से 5x power, 10x power, और यह badge आपको कब मिलेगा, तो आप IQ button tap करके check कर सकते हो, कि आपको यह badge है, कब मिलेगा, आपको क्या करना पड़ेगा, इस तरह के से आप यहाँ पर जान सकते हो, दोस्तो तो यह था app के बारे में, अब हम देखते हैं, आपको watch में कौन-कौन से features और settings देखने मिलते हैं, दोस्तो आप अपनी watch से भी watch face को change कर सकते हो, आपको long tap करना है watch face पे, और आप swipe करके इस तरह के से उन्हें change कर सकते हो, अगर आपको य और day शो करेगा, बैटरी परसंट शो करेगी, यहाँ पर है दूरो डिस्टब का पहला option, अगर आप इसे enable करोगे, तो आपके watch में vibration नहीं होगा, और कोई भी notification नहीं आएगी, इसके अलावा, आगे है find my phone, अगर आप speed up करते हो, तो अगर आपका phone silent भी होगा, तो आपके phone म ring बजेगी, आप देख सकते हो, और इसे stop करने के लिए आपको बढ़ने पर प्रेस करना बढ़ता है आपके phone में, तब जाके off होता है, तो मान लो अगर आपने phone को misplace कर दिया, कई पर रख दिया, आपको पता नहीं है, आपका phone silent पे है, तो आप इस तरीके से ring कर सकते हो, औ आप तीन लेवल पे brightness को set कर सकते हो, एक होता है low, medium और high, इस तरीके से यहाँ पे तीन लेवल है, लेकिन तीन लेवल पे जो brightness है काफी बढ़िया है, तो मैंने तीन पे यहाँ पे set किया हुआ है, आप outdoor में भी काफी अच्छे से देख सकते हो, brightness काफी high है इसकी, और sharp display है इ इसमें है पहला watch face, तो आप यहाँ से भी watch face को change कर सकते हो, फिर watch face के आगे है, AOD clock का option, तो अगर आप इस पे tap करोगे, तो आप जो AOD है, always on display, उसका विस कर सकते हो, दो तरीके से, अब यह shutdown है, off है, लेकिन आप उसे digital पे भी रख सकते हो, तो आपको इसे select करना है, आपको wait करना है, जैसे आपके display उख हो जाएगा, आप देख सकते हो, यह है, always on display, तो हमेशा के लिए, आपकी watch में, यह time show करेगा, इस तरीके से, और अब analog clock, wait कीजिए, यह है, analog clock style, तो आपको hour और minute का जो काटा है, show करेगा, always, हमेशा के लिए, क्योंकि यह है, AOD, तो आप दो तर और अगर आपको back जाना हुआ, तो आपको इसे swipe करना है, आप swipe करके back जा सकते हो, इस तरीके से, आप यहाँ पर देख सकते हो, या फिर आप button पर press करके, direct homepage पर आ सकते हो, अगर आप इस button पर long press करोगे, तो आपकी watch directly switch up हो जाएगी, आगे है screen time का option, मतलब आपके जो watch की screen है वो कितने second तक on रहनी शाइए, तो मैंने अप select किया है 25 second, तो 25 second तक display इसका on रहेगा, उसके बाद off हो जाएगा, minimum है 5 second का option, और maximum है 25 second, और आगे wake gesture, आपको wake gesture अगर use करना हुआ, तो कितने second का करना है, इसका मतलब क्या होता है, मानलो आपने अपने display को off कर दिया, ठीके, wake gesture time out, तो आप settings बजाकर इसे adjust कर सकते हो, अब मैंने रखा हुआ है 2 second, मतलब जब भी मैं wake gesture करूँगा, 2 second के लिए ही display on होगा, लेकिन आप इसे maximum 6 second कर सकते हो, मैंने अब 6 second किया है, तो आप जैसे display off होगा, अगर मैं इसे wake gesture के जरीए on करूँगा, तो 6 second तक display इसका on इस तरीके से, तो आप जो wake gesture का time out है, उसे भी adjust कर सकते हो, फिर आगे है vibration level का option, तो आप यहाँ से vibration level को adjust कर सकते हो, यहाँ पे आपको मिलेंगे 4 option, 0 मतलब off, vibration को अगर आपको off करना हो तो आप 0 रखिये, 1 है low के लिए, 2 है medium के लिए, और 3 है strong के लिए, अगर आपको vibration level है, intensity vibration की वो भी adjust कर सकते हो, आगे है download app जो हम कर चुके है already, और यह है system, इससे आप shut down कर सकते हो, अपनी watch को, या फिर reset कर सकते हो, यहाँ से, फिर home page पे जैसे आप swipe करोगे left में, तो यह है today's data, जिसमें आपको steps, distance और kilo calorie show करता है, फिर आगे है heart rate, आप यहाँ से heart rate को measure कर सकते हो, यहाँ पे आपका BPM show करेगा, आपको wait करना है 15 से 40 से कंद तक लग सकता है time, फिर इसके बाद है sleep data, तो आप कितने घंटे के लिए सोए थे, hour और minute में show करता है, light sleep कितने घंटे के लिए थी, deep sleep कितने घंटे के लिए थी, यहाँ पे show करता है, फिर इसके बाद, जै यह आप workout को start कर सकते हो, जिसमें है running, walking, climbing, spinning, cycling, elliptical, rowing machine, yoga, basketball, rope, skipping और free training, अगर आपको walking start करना है, तो उस पे tap किजिए, तो यहाँ पे show करेगा सबसे उपर में timer, फिर यह होगा heart rate, average heart rate, फिर यह है, pace के लिए 1 km आप कितने मिनट में cover करोगे, फिर swipe up करोगे, तो आपने कित अचल सा आपने cover किया है, और एक मिनट में आप कितने steps ले रहे हो, आपको यहाँ पे show करता है, workout में, और आपको अगर इसे stop करना हो, तो आप stop करिए, इस पे press कीजिए, बढ़न पे, और end कीजिए, अगर आप चाहते हो, जो data है, save हो, तो आपको minimum 5 मिनट करना है, 5 मिनट कर workout आपने किया था, लोगों के साथ चोगा, कितने time के लिए किया था, steps आपने कितने cover किया थे, यहाँ पे show होता है, अगर आपको सभी को delete करना हो, तो आपको happy tap करना है, अगर आपको एक को delete करना हुआ, तो इसे swipe करना है, और आपको मिलेगा यहाँ पे corner में delete का option, लेकिन हम heart rate, steps, आपकी pace, kilocalorie, distance और cadence, मतलब एक मिनिट में कितने steps आपने लिए थे, आपको यह सब show होता है, और आपका heart rate, graph है show करता है, average कितना था, minimum, maximum कितना था, और आपका जो heart rate था, कौन से zone में कितने मिनिट के लिए था, यहाँ पे show करता है, तो यह detail आप देख सकते हो, अपन 95 के उपर होना चाहिए, आपको यहाँ पे value show करेगा, फिर आगे है woman health, अगर आप woman हो, और आपने यहाँ पे जो female wellness tracker enable किया होगा, आप में तो यहाँ पे show करेगा, कितने दिन बचे है, evaluation आने के लिए यहाँ पे show करता है, फिर आगे है brain training, तो आप जो सास लेनी की practice है, उसे कर सकते हो, timer आपको straight करना है, एक मिनट या दो मिनट आपको minute पे tap करना है, और यहाँ पे breathing workout स्टार्ट हो जाएगा, और जैसे जो circle है, बड़ा छोटा हो रहा है, उस तरीके से आपको breathe in और breathe out करना है, इस तरीके से आप जो breathe exercise है, वो कर सकते हो, फिर आगे notification तो जो भी notification आपको tap करना है, play हुआ है, next, previous, volume up-down कर सकते हैं, तो इसके बाद है, find my phone जो हम देख चुके है, alarm clock, जो भी आप alarm state करोगे अपने app में, यहाँ पे शो करेगा, क्वों से time के लिए आपने alarm set किया है, क्वों से day पे आपने alarm set किया है, आप यहाँ से on-off कर सकते हो, इस तरीके से, हाला कि आप इसे edit नहीं कर सकते हो, लेकिर आप यहाँ से on-off कर सकते हो, edit करने के लिए आपको app में जाना पड़ेगा, फिर उसके बाद है stopwatch, तो आप यहा लियाप है वो चेक कर सकते हो ब्याक आईए reset कीजिए इस तरीके से और उसके बाद है timer का option तो यहाँ पे है custom तरीके से आप अपने एसाब से भी कर सकते हो pencil का icon पे टाप करना है आप 24 गड़े तक का जो timer है उसे set कर सकते हो यह है hour यह है minute और यह है second start कीजिए timer start हो जाएगा इस तरीके से reset कीजिए ब्याक आईए फिर आगे है settings का option जो हम देख चुके हैं दोस्तो यह थे ओ features और settings जो आपको देखने मिलते हैं इस watch में और यह था boat watch matrix का full setup guide अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो आप मुझे instagram पे या फिर twitter पे message कर सकते हो इस video को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तो